नमस्कार दोस्तों, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में आपको class 10 का मैथ का एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन के हल करके बताऊंगा। यह क्वेश्चन आपको एक्सरसाइज 4.3 में मिल जाएगा, आप Ncert बुक में देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए क्वेश्चन है, हल करें, इस जगह आपको मूल ज्ञात करें भी लिखल रह सकता है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। एक बटे एक्स प्लस चार माइनस एक बटे एक्स माइनस सात बराबर ग्यारह बटे तीस है। इसको क्या करना है, हल करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हल करते हैं। मुझे उम्मीद है कि बिल्कुल आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो देखिए सबसे पहले तो हम क्वेश्चन लिख लिए, समझ गए। अब क्या करना है, इसको हल करना है। आपको हम एक बात बता देते हैं कि यहाँ देखिए एक बट्टे एक्स प्लस चार है और माइनस एक बट्टे एक्स माइनस सात है। यहाँ लौसा लेना होगा, एक्स प्लस चार और एक्स माइनस सात को लेंगे। कैसे लेंगे चलिए हम आपको बताते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको पास सात बटे तीन है और छः बटे चार है तो लौसा लेते हैं ना, तो तीन चौका क्या कर देते हैं, बारह कर देते हैं, समझ गए। तो उसी तरीके से यहाँ भी करेंगे, क्योंकि x प्लस चार है, x माइनस सात है, दोनों अलग है, तो इसमें इससे गुना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, x प्लस चार और x माइनस सात हो जाएगा, समझ गए। उसके बाद यहाँ देखिए, फिर यहाँ समझिए आप, उसके बाद क्या करते हैं, इसमें इससे गुना करते हैं, तीन चौका बारह यानी सात चौका अट्ठाईस करते हैं और फिर तीन छक अठारह करते हैं, समझ गए। तो यहाँ भी उसी तरीके से करेंगे, इसमें इससे गुना, फिर इसमें इससे गुना करेंगे। तो x माइनस सात में एक से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, x माइनस सात हो जाएगा। कितना से गुना करना था, एक से, यह माइनस है तो माइनस देंगे। x प्लस चार में कितना से गुना करना है, x प्लस एक से, तो कर दिए, यानी x माइनस सात से एक में और x प्लस चार में यानी एक से की है, माइनस है तो माइनस, इधर ग्यारह बटे क्या दे देंगे, तीस है तो तीस दे देंगे, समझ गए। अब क्या करना है चलिए हम आपको बताते हैं। आपको समीकरण बनाते समय आप एरो के चिन्ह तथा आप या भी लिख सकते हैं, समझ गए। अब देखिए x माइनस सात और माइनस में x एक कोष्ठ है तो कोष्ठ में से हटाने के लिए माइनस से गुना करेंगे तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस एक्स और माइनस गुने प्लस माइनस चार हो जाएगा, समझ गए। अब इसको गुना कर लीजिए, x प्लस चार एक्स माइनस सात है तो इसको गुना क्या करेंगे, आप चाहे तो इस दोनों से इसमें गुना कर लीजिए और चाहे तो इस दोनों में इससे गुना कर लीजिए, यानी x से मान गुना करेंगे x, एक्स माइनस सात में, ठीक है। तो फर्स्ट इसी में से सेकेंड इसमें से लेंगे, तो फर्स्ट इसी में से था तो सेकेंड में इसी में से लेंगे, क्या हो जाएगा चार, चार से गुना करना है x माइनस सात में, समझ गए। आप चाहे तो एक से एक्स प्लस चार में फिर माइनस सात से एक्स प्लस चार में कर सकते थे। हम क्या किया है, एक से एक्स माइनस सात में फिर प्लस चार से गुना किया एक्स माइनस सात में, बराबर कितना हो जाएगा, ग्यारह बटे ग्यारह बटे तीस हो जाएगा, समझ गए।
अब देखिए एक एक्स, ये प्लस है ये माइनस है, तो प्लस माइनस गया यानी कट जाएगा, कितना बच जाएगा माइनस सात माइनस चार, कितना हो जाएगा माइनस ग्यारह, ठीक है। अब देखिए नीचे गुना करेंगे, एक एक्स में एक्स से गुना करेंगे एक्स स्क्वायर, और एक्स में माइनस सात से करेंगे माइनस सात एक्स, फिर चार से एक्स से गुना करेंगे तो चार एक्स, चार एक्स प्लस चार एक्स हो जाएगा, और चार सत्ते अट्ठाईस, माइनस है तो माइनस हो जाएंगे, प्लस गुने माइनस कितना हो जाएगा माइनस अट्ठाईस बराबर ग्यारह बटे तीस। एक्स में एक्स से करें तो एक्स स्क्वायर, फिर माइनस सात में एक्स से करें, फिर चार में एक्स से करें तो प्लस चार एक्स, और फिर प्लस चार से माइनस सात में करें तो माइनस अट्ठाईस, समझ गए। अब देखिए माइनस ग्यारह देंगे और एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए एक समान के एक साथ कर लेते हैं, माइनस सात एक्स है माइनस चार एक्स है, तो देखिए ये माइनस है प्लस है, ये भी एक्स है ये भी एक्स है, तो घट जाएगा, तो सात में से चार गया कितना होगा तीन, माइनस अधिक है तो माइनस तीन एक्स और माइनस कितना हो जाएगा अट्ठाईस बराबर ग्यारह बटे तीस हो जाएगा। समझ गए, समान के एक साथ कर लिए, यानी इसका भी एक, इसमें भी एक्स है इसमें भी एक्स है, इसका भी घात एक है इसका भी घात एक है, समझ गए। तो माइनस प्लस है तो घट जाएगा, तो माइनस सात में से प्लस चार किए है तो माइनस तीन एक्स आया है। देखिए इसका भी अंश में ग्यारह है, इसका भी अंश में ग्यारह है, तो इसको ग्यारह से ग्यारह कट जाएंगे, यह बच जाएगा एक और ये माइनस एक बच जाएगा, समझ गए। यानी समझ आए ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, ये माइनस है तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो कितना बच गया माइनस एक और एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस अट्ठाईस बराबर कितना हुआ एक बटे तीस। अब क्या कीजिए, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, समझ गए। क्या करना है क्रॉस मल्टीप्लाई, यानी x square minus three x minus अट्ठाईस में एक्स से गुना करेंगे और माइनस एक से माइनस तीस में करेंगे, तो कर दिए x square minus three x minus अट्ठाईस में एक से करेंगे तो कोई, कोई चेंज नहीं होगा, समझ गए। और फिर माइनस एक में तीस से करेंगे तो माइनस तीस हो जाएगा, माइनस एक गुने तीस यानी माइनस तीस, समझ गए। क्या किया है क्रॉस मल्टीप्लाई किया है, ओके। अब देखिए x square minus three x और माइनस अट्ठाईस, इसको भी आप इधर ले आए तो माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा तीस, इधर बच जाएगा जीरो, समझ गए। तो कितना हुआ x square minus three x minus अट्ठाईस प्लस तीस बराबर क्या हुआ जीरो, माइनस तीस को इधर ले आया तो क्या हो गया है प्लस तीस हो गया है। अब फिर समान को एक साथ कर लीजिए हल, एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स कोई नहीं है तो डायरेक्ट हम लिख देंगे माइनस तीन एक्स। देखिए ये भी अचर है ये भी अचर है, तो माइनस अट्ठाईस है ये प्लस तीस है, समझ गए ना। तो प्लस माइनस घटा देंगे तो तीस में से अट्ठाईस गया दो, प्लस अधिक है तो प्लस बराबर क्या दे देंगे जीरो दे देंगे, समझ गए। आपको जो ये द्विघात समीकरण आया इसको क्या कर सकते हैं आप मूल ज्ञात कर सकते हैं, चाहे द्विघात सूत्र के सहायता से या गुणनखंड सहायता से, समझ गए, आप पूर्ण वर्ग विधि के सहायता से, किसी भी विधि से इसका मूल ज्ञात कर सकते हैं, समझ गए। तो चलिए हम गुणनखंड विधि से इसको हल करेंगे।
तो गुणनखंड तोड़ने के लिए फर्स्ट इंटू लास्ट कीजिए, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, एक है और ये प्लस दो है, तो दो में एक से गुना करेंगे कितना होगा, दो में एक से गुना करेंगे दो। अब देखिए दो के एक ऐसा गुणनखंड तोड़िए जिसको गुना करने पर तो दो आना ही चाहिए, साथ में जोड़ने घटाने पर माइनस तीन एक्स आना चाहिए। तो ये सिंपल है, अगर दो में हम एक से गुना करेंगे तो कोई परिवर्तन नहीं हुआ, दो में एक से गुना करेंगे दो और दो में एक जोड़ेंगे तीन, समझ गए। लेकिन यहाँ माइनस है तो सिंपल है, यहाँ माइनस दो और माइनस एक, समझ गए। माइनस दो में और माइनस एक में गुना करेंगे तो क्या होगा, प्लस दो और माइनस दो और माइनस एक जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा, समझ गए। तो क्या करना है, माइनस दो और माइनस एक में तोड़ना है। एक के जगह हम एक्स लिखेंगे क्योंकि यहाँ एक्स है, तो एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स और एक एक्स नहीं लिखकर डायरेक्ट क्या लिखेंगे, माइनस एक्स लिखेंगे, प्लस दो बराबर जीरो। आपको यह गुणनखंड आता होगा तो बिल्कुल आप आसानी से समझ जाइएगा, और नहीं आता होगा फिर भी हम समझाने की कोशिश किए है कि फर्स्ट इंटू लास्ट करना है तो दो में एक से इसका गुणांक जो रहेगा उसमें गुना किया तो दो आया है, दो का ऐसा गुणनखंड तो रहा है जिसको जोड़ने और घटाने पर भी कितना आना चाहिए, माइनस तीन होना चाहिए। तो है दो और एक, यानी एक्स था तो दो एक्स और माइनस एक्स में तोड़ दिए हैं कि माइनस दो एक्स माइनस एक्स को जोड़ेंगे तो माइनस तीन एक्स हो जाएगा, और दो है इधर एक्स स्क्वायर भी है तो दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, समझ गए। अब देखिए इसमें कॉमन लेंगे, यहाँ से यहाँ तक एक पार्ट कर लेंगे, यहाँ से यहाँ तक एक। आपको ऐसे अंडरलाइन नहीं करना है, हम आपको समझाने के लिए कर दिए हैं, ठीक है। तो इस दोनों में एक्स है तो एक्स कॉमन हो जाएगा, तो ये एक्स एक्स गुने एक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और ये एक्स एक्स कट गया है माइनस दो। कॉमन का अर्थ होता है पूरे में भाग देना। फिर माइनस है, यहाँ देखिए इसमें क्या कॉमन है, कुछ नहीं, तो एक होगा, तो एक्स बच गया और माइनस गुने प्लस माइनस दो हो गया, समझ गए, बराबर जीरो। यहाँ कितना लिया, माइनस एक, तो एक्स बच गया, फिर माइनस गुने प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। यह दोनों अब क्या है, कॉमन है, तो एक हो जाएगा एक्स माइनस दो और एक हो जाएगा एक्स माइनस एक बराबर क्या हो जाएगा, जीरो। यह दोनों कॉमन था तो लिख लिए, फिर एक्स और माइनस एक, यह दो गुणनखंड आया। अब क्या करना है इसको, अब शून्यक निकाल लेना है, जो आएगा वो मूल हो जाएगा, समझ गए। तो x minus दो के बराबर एक बार जीरो करेंगे, समझ गए, और उसके बाद कितना x minus एक के बराबर जीरो करेंगे, तो x minus दो है तो इधर आएगा तो प्लस दो, और क्या हो जाएगा, x minus एक है तो इधर आएगा तो प्लस एक हो जाएगा। तो x के मान कितना हुआ, दो और एक। तो अब लिख सकते हैं अतः x बराबर दो और x बराबर दो और एक है। आप इस तरीके से लिख सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा। वीडियो समझ में आया वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।